प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताता हूं Parasite Cone या परजीवी शंकु के बारे में। इसको कोन ऑन ए कोन भी कहा जाता है, मतलब कि एक शंकु के ऊपर दूसरा शंकु। मित्रों, सबसे पहले आप पैरासाइट का कॉन्सेप्ट जान लीजिए। पैरासाइट ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं, खासकर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, जो अपने न्यूट्रिशन के लिए, जिंदा रहने के लिए किसी दूसरी बॉडी पे डिपेंड रहते हैं। जैसे कि लीचेस मान लीजिए, जुएं जिन्हें हम कहते हैं। जुएं क्या करते हैं, बालों में रहते हैं और वो अपना न्यूट्रिशन ह्यूमन बॉडी से, मतलब जिसके बाल पे रहते हैं उससे लेते हैं। ऐसे जानवरों के ऊपर बहुत सारे लीचेस हो जाते हैं जो कि उनकी बॉडी से न्यूट्रिशन लेते हैं। तो ऐसे जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जीव होते हैं, उनको ही पैरासाइट कहा जाता है। और Parasite Cone में ऐसे ही कोन को का रेफरेंस दिया गया है, मतलब कि वो कोन जो एक बड़े कोन के ऊपर बन जाते हैं उनको Parasite Cone कहा जाता है। अब आप यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं कि यहाँ से एक पाइप के थ्रू लावा मैग्मा जमीन से निकल करके ऊपर आ रहा है और डिपॉजिट होकर के लावा बनता है। मित्रों, ऐसी प्रक्रियाएं खासकर ज्वालामुखी क्षेत्रों में होती रहती हैं कि मटेरियल निकलता है और डिपॉजिट होता है और इसके साथ ही एक बड़े जो है वो कोन का फॉर्मेशन होता है। परंतु ऐसा नहीं होता कि हमेशा जो सेंट्रल पाइप होती है उसी से ही मैग्मा बाहर की तरफ निकले। कई बार ऐसा होता है कि मैग्मा निकलते निकलते आसपास की चट्टानों को पिघला देता है और बीच में से ऐसे दरारों से बाहर निकलता है, और जब वो दरारों से इस तरीके से बाहर निकलता है तो जो बना हुआ ऑलरेडी कोन होता है उसके ऊपर छोटे कोन का फॉर्मेशन कर लेता है, और इस तरीके से जो छोटा कोन बनता है वही Parasite Cone होता है या परजीवी शंकु होता है। तो मित्रों, मुझे लगता है कि आपको ये समझ में आया होगा। अब इसका मैं आपको एक उदाहरण बताऊं तो होक्काइदो आइलैंड्स हैं, जापान में है। जापान के चार इंपॉर्टेंट आइलैंड हैं, होक्काइदो, होन्शु, शिकोकू और क्यूशु। उसमें से जो होक्काइदो है वहां पर एक कोन है जिसके ऊपर बहुत बड़ी लेक बनी हुई है, क्रेटर लेक, जिसको बोलते हैं कुसारो काल्डेरा। तो वहां उसी के पास में ही एक माशु काल्डेरा है, जैसे कि आप इस इमेज में भी देख सकते हैं। कहा यह जाता है कि पहले ये जो आपका कुसारो काल्डेरा था, यहाँ पर एक वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था फिर बाद में इरप्शन बंद हो गया और यहाँ पर पाइप के बंद हो जाने से एक बहुत बड़े काल्डेरा का फॉर्मेशन हो गया, एक लेक बन गई है कुल मिलाकर के, तो काल्डेरा लेक या क्रेटर लेक यहाँ पर बन गई है। इसके बगल में ही ऐसे साइड से इरप्शन हुआ, एक और कोन का फॉर्मेशन हुआ और बाद में जब इरप्शन बंद हो गया, ज्वालामुखी का उद्गार बंद हो गया, तो उसकी भी जो फिस्योर था या जो पाइप थी वो ब्लॉक हो गई और एक और उसके बगल में ही काल्डेरा बन गया है जिसको मासू काल्डेरा बोला जाता है। तो दोस्तों कुल मिलाकर के जो परजीवी शंकु या परिपोषित शंकु है वो यही है कि जब एक शंकु के ऊपर दूसरे शंकु का निर्माण हो जाए कहीं साइड में से लावा के निकलने से, तो वह शंकु परजीवी शंकु कहलाएगा। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया तो मेरे चैनल को लाइक शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.